एलो एविवान मैं नेम इस इम्रान एंड वेलकम तो माई चैनल डिलव स्पोर्स आज का जो वीडियो है वह बहुत खास है मैं अपना कुछ एक्सपीरियंस आज के वीडियो में आप लोगों से शेर करना चाहता था तो यह वीडियो क्या है किस बारे में है मैं आप से पूरी वीडियो है वह एक बैट है हमारा जो वापस से इंटरनेशनल फ्लाय होने जा रहा है तो बहुत ही खुशी हो रही है और यह खुशी मैं चाहता था मैं अपने वीवर्स आपने यूटूब चैनल के जो मेरे मेरी टीम है उनके साथ में शेयर करना चाहता था तो यह वीडिय के भार हमारे स्माइशर प्रोबेट से हौज तो आए यह मैं आपको बताता हूं और मैंने नाम तो आपको बताई दिया है स्मेशर Candy है वो जा रहा है कतर Dzौहा-कतर स्प्रूइlor Kalau More रहा है इंडिया में के वार इंदूभी फेमस है और बेरेजर्या ज ces आ cyclist और दोल्тобलं तो बैक्स क्या है वो मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगा यह इनका फर्स बैट जो कतर जाने वाला है दोहा कतर इसका मैं आपको पुरा एक रन थ्रू देता हूं सारे साइट से हम लोग इस बैट को देखेंगे और मैं इसके आपको रैंडम एक पिंग टेस्ट भी करके दि है अध्यख़ काफी क्लियरली विजिवल है पूरे बैट फे इसका साइड व्यों आप घये इसका बैक्यों और यह विए इसका सेकंड साइड यह बैट जिस चीज के लिए माना जाता है वह इसका प्रोफाइल और सशेट ट्रिमेंडर्स हेटिंग एरिया जबर्दस हेटिंग एरिया है इसमें यहां से लेकि यहां तक इसका हीटिंग जोन है यहां पर कहीं भी लगा और अगर आपने प्रॉपर्ले टाइम किया तो बैट का जो सिक्स है वह बहुत लंगा जाता है थ्रीपीस केंडल है इसका मैं आपको कर्व दिखाता हूं यह देखें कर्व हैं बैट का काफी कुप्षूरद है इस सर्फेस काफी कुप्षूरद है वेट अरूंड वन थाउदन एटी से ले राउंड वन प्रेटी फैवन ट्रीटी सिक्स कि रांगा बॉल होगा अब देख सब्सक्राइब कर लगते से जंप हो रहा है यह बैट जो है काफी हाट प्रेस्ट किया हुआ होता है जो किसी भी तरीके के टैनिस बॉल पर यह इसलिए चल जाएगा तो यह था फॉर्स कि यह उनका दूसरा बैट जो उन्होंने ओडर किया है इसका वी मैं आपको प्रोफाइल बताता हूं यह देखिए फ्रेंट व्यू है यह भी स्लाइट डॉल शेड है और ग्रेंस आप देख सकते हो बहुत खुश्राइब ग्रेंस है बैट पर यह इसका साइड व्यू यह इसका आपको प्रोफाइल बहुत ही तगड़ा है इसमें यहां से लेके यहां तक आपका हिटिंग जोन है अगर आपने सही टाइम कर दिया तो यह बॉर्टम से भी बॉल उठा देगा इसका भी आपको मैं कर दिखा तो यह देखिए इसका कर्व त्री पीस फूल केंडल है स्पाइरल ग्रिफ है सेम क्वालिटी का जो पहले वाले बैट में था इसकी बैलेंसिंग बहुत जबर्दस है वेट आरूंड वही 180-1100 ग्राम्स का वेट है बैलेंसिंग बहुत अच्छी है इस पर भी मैं आपको जो है है यह मैं आपको इस पर भी टैप करके दिखाता हूं कि बॉल सर्पेस पर लगते से बाउंस रहा है और काफी उचाई तक जा रहा है यह बॉल तो यह था सेकंड बैट हुंगा यह दोनों बैट्स जो है आज यह कल में निकलेंगा यहां से और दोहा कातर पहुचेंगे और यह बहुत ही भूशी हो रही है डलब स्पोर्ट के चैइनल पर शचानल पर ये चीशको मिडेंगा लोग्त बाते हुरे मैरे कस्टमर्स लोग के साथ में शेयर करते है और यह possibility आप लोग के प्यार के आप लोग के सपोर्ट के वज़े से हैं जो डीलव sports अप इंडिया के साथ साथ globally भी well known हो रहा है लोग बाहर भी इसको देख रहे हैं इसको पसंद कर रहे हैं और कफी लोग जो है अब सकते हैं तो आज के लिए इतना वस आज के वीडियो में यह ज़स्ट मैं आपसे शेर करना चाहता था चोटा सा हम लोग का जो अचीवमेंट है और यह जो बैट्स जो दोनों बैट्स जो मेरे क्लाइंट ने ओर्डर किया है वह मैं आपको दिखाना चाहता था अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक पे क्लिक करें अपने फ्रेंड्स को लेक्स टीमेट्स के साथ में शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और गैस आव